Hello cadets, Jai Hind to everyone. Once again you are most welcome in your channel ARMY BOYS GYAN SAGAR. बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो डिफेंस में अपना करियर बनाना चाहते हैं और एनसीसी ज्वाइन करना चाहते हैं। अगर आप भी 2024 में एनसीसी ज्वाइन करना चाहते हो सो ज्वाइन करने से पहले इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एनसीसी के क्या फ़ायदे हैं, वो भी लेटेस्ट वाले। आप अगर 2 साल 3 साल पुराने वाले वीडियो को देखोगे जिसमें एनसीसी का Benefits बताया गया, उस समय कुछ अलग Benefits है और अभी लेटेस्ट में कुछ अलग Benefits हैं। तो वो सारे मैं आपको बताऊंगा लेटेस्ट वाले जो Benefits हैं एनसीसी का। एंड साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा एनसीसी करने के क्या नुकसान, यानी कि क्या डिमेरिट्स है, क्या डिसएडवांटेज है। मैं भी एक NCC cadets हूँ, तो मैं जो भी बताऊंगा वो अपने एक्सपीरियंस के साथ बताऊंगा। So simply you can rely on me. And चलिए जानते हैं एनसीसी के क्या Benefits हैं। सबसे पहले चलिए सबसे पहले हम लोग एनसीसी से होने वाले फ़ायदे को समझते हैं। इसको मैंने दो टाइप्स में कैटेगराइज किया। आपको दो टाइप्स के बेनिफिट होते हैं। एक तो आपके पर्सनालिटी में बेनिफिट होते हैं, दूसरा है आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्या Benefits मिलता। सबसे पहले हम लोग देखते हैं जो आपके पर्सनालिटी में डेवलपमेंट होगा एनसीसी करने की वजह से। अगर कोई मुझसे पूछे क्या कोई डिफरेंस होगा एक नॉर्मल स्टूडेंट और एक ऐसा स्टूडेंट जो एनसीसी कर रहा, तो इसका सिंपल आंसर होगा जी हाँ। क्योंकि एक नॉर्मल एक एग्जांपल से समझते हैं, जब एक नॉर्मल स्टूडेंट को सपोज कोई खाने दिया जाएगा तो वो सोचेगा कि मैं खाऊंगा सबसे पहले। वहीं आप अगर एक एनसीसी स्टूडेंट कैडेट्स को दोगे कुछ भी खाने का, तो सबसे पहले वो अपने दोस्तों के बारे में सोचेगा कि उनको मिलेगा फिर मैं खाऊंगा। ओके, सो चलिए इसको डिटेल्स में समझते हैं किस तरह से आपको Benefits होगा। सबसे पहला Benefits है आप में मैच्योरिटी आएगा या फिर आप मैच्योर होगे। एक NCC कैडेट्स हर तरह से मैच्योर होता है। आप नॉर्मल कैडेट से आप मैच्योर होगे, जो नॉर्मल स्टूडेंट है उनसे आप मैच्योर रहोगे। ओके, एंड है आपसे डिसीजन मेकिंग। आप जो एनसीसी क्लास करोगे, एनसीसी में बहुत सारे कैंप्स होते हैं, उसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट डिसीजन लेने पड़ते हैं। ओके, सो उससे क्या होगा कि आपके अंदर डिसीजन लेने की जो क्षमता है वो बढ़ेगी। एंड नेक्स्ट है प्रॉब्लम सॉल्विंग। जहाँ बहुत सारे स्टूडेंट प्रॉब्लम क्रिएटर्स होते हैं, आप वहीं प्रॉब्लम सॉल्वर हो गए। आपको एनसीसी में बहुत सारे ऐसे टफ सिचुएशन आते हैं जिसको आपको टैकल करना पड़ता है। ओके, नेक्स्ट आएगा time management. As a NCC cadets आपको टाइम को बहुत मैनेज करना होगा। आप आर्म जो जब भी एनसीसी जाओगे तो आपको वहाँ के आर्मी के पीआई स्टाफ, आपके एयरफोर्स वाले पीआई स्टाफ आपको टाइम मैनेजमेंट, टाइम के साथ काम करना सिखाएंगे। आपको इतना बजे उठना है, 6 बजे सुबह रोल कॉल होगा, फिर डेढ़ घंटा पीटी करना, फिर खाना खाना आधा घंटा में, फिर ड्रिल, सबका टाइम बटा हुआ रहता है। टाइम मैनेजमेंट आपको पूरा सिखाया जाएगा, आप पूरा सीख जाओगे। नेक्स्ट आप में लीडरशिप क्वालिटीज़ आएंगी।
आप एनसीसी में एक एज अ मैं भी एक एनसीसी कैडेट्स हूँ, तो आपको बहुत जगह पर आपको लीड करने का मौका मिलेगा आपको, आप जब सीनियर हो गए। नेक्स्ट है ये जो सारे मैच्योरिटी हो गया, decision making, problem solving, time management and leadership qualities, ये कहाँ होंगे, मतलब कब होगा आपका? जब आप एनसीसी ज्वाइन करोगे, आपका एनसीसी का जब डेली क्लासेस हो गए एंड साथ ही साथ आप जब एनसीसी में कैंप्स करोगे, आरडीसी कैंप हो गए, टीएससी कैंप, एएसी कैंप या आईएमए कैंप, बहुत सारे ऐसे कैंप हैं एनसीसी में जिसमें आपको बहुत सारे सीखने को मिलेंगे। मैक्सिमम चीज़ आप कैंप्स में ही सीखोगे, ये सारे चीज़ आपको कैंप्स में ही एक्सपीरियंस करने का मौका मिलेगा। आप एनसीसी से आरडीसी भी जा सकते हो, कर्तव्य पथ हो गया, IMA camp, Indian military academy जा सकते हो एनसीसी के थ्रू कैंप में। ओके, एनसीसी के थ्रू आप आईएमए में 10 से 15 दिन का कैंप होता है, ठीक है। आई होप आपको ये सारे बेनिफिट समझ में आ गए होंगे। अब देखते हैं एनसीसी के वे सारे बेनिफिट जो आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में देंगे। ये सारे जो आप यहाँ लिखा हुआ ये लेटेस्ट बेनिफिट हैं। ओके, सबसे पहला बेनिफिट हम लोग देखते हैं NCC special entry. ये इसमें क्या बेनिफिट्स है, आपको डायरेक्ट एसएसबी देना होता। जैसे आप एनडीए, सीडीएस का एग्जाम होता है उसमें पहले रिटर्न दो फिर आपको एसएसबी देना होता। वहीं NCC special entry सिर्फ NCC c certificate वालों के लिए होता है, जिसमें आपको डायरेक्ट एसएसबी देना है, रिटर्न नहीं, डायरेक्ट एसएसबी। अगर आप क्लियर करते हो आप ऑफिसर बन जाओगे। नेक्स्ट है वहीं AFCAT NCC special entry, ठीक है, दोनों में कंफ्यूज नहीं होना। NCC special entry है आर्मी के लिए, वहीं AFCAT NCC special entry है आपका एयरफोर्स के लिए। इसको अगर आप क्लियर करते हो तो आप एयरफोर्स में एक ऑफिसर बनोगे, भी फ्लाइंग ऑफिसर, ठीक है, इसमें भी डायरेक्ट एसएसबी है। नेक्स्ट है आ, बहुत सारे कैडेट्सों को ये डाउट रहता है कि सीडीएस के एग्ज़ाम होता है उसमें भी आपको अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट है तो आपको एग्ज़ाम नहीं देना होगा। ऐसा नहीं, अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट है फिर भी आपको सीडीएस का एग्ज़ाम तो देना ही होगा, बट उसमें क्या है कि सीट रिजर्व रहेंगे। अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट है, आप आर्मी विंग से हो तो आपके लिए तेरह से पंद्रह सीट रिजर्व रहते हैं, नेवी विंग के लिए छः सीट रिजर्व रहते हैं, वही एयर विंग के लिए पाँच सीट। ओके, सीडीएस के एग्जाम में सीट रिजर्व रहता है, आपको ये ध्यान रखना क्या होता है, सीट रिजर्व रहता है सीडीएस के एग्जाम में। ओके, एंड उसके अलावा क्या क्या बेनिफिट है, एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे आपको अग्निवीर में दस नंबर मिलता है ए सर्टिफिकेट के लिए, बी के लिए पंद्रह, सी के लिए बीस नंबर। ओके, अग्निवीर हो हो गया। नेक्स्ट है नेवी एसएसआर एमआर का जो स्टेज वन होता है वो आपको नहीं देना होगा। नेवी एसएसआर एमआर में दो स्टेज होते हैं, स्टेज वन स्टेज टू। जो स्टेज वन है अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट है तो आपको वो स्टेज वन नहीं देना होगा। क्लियर है।
नेक्स्ट है, बहुत सारे ऐसे एग्जाम है जैसे एसएससी कंडक्ट कराती है, एसएससी के थ्रू एसएससी जीडी हो गया, सीपीओ हो गया, मैं आपको एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, गर्ल्स के लिए एक बहुत ही अच्छा लाइक बोल सकते हो अपॉर्चुनिटी होता, अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट है तो आप गर्ल्स कैडेट इंस्ट्रक्टर बन सकते हो, जीसीआई। ओके, इनका काम होता है बस एनसीसी में गर्ल्स को प्रशिक्षण देना, उनको ट्रेनिंग देना, ठीक है। ये सारे कुछ बेनिफिट्स हैं, मोटे-मोटे तौर पे मैंने लिखा हूँ। एंड, uh, आई होप आपको ये भी और ये सारे बेनिफिट्स पूरा समझ में आगे होंगे। अब तो आपको पूरा मन कर रहा होगा कि आप डेफिनेट जब भी ज्वाइन ही होगा आप एनसीसी ज्वाइन करोगे ही। सो, जब आपके कॉलेज में होगा अगस्त सितंबर या जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा, तब आप ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। ये सारे बेनिफिट्स हैं, बहुत सारे, बहुत सारे अच्छा बेनिफिट्स है। ओके, नेक्स्ट अभी हम लोग देखते हैं कुछ इसके नुकसान। जब आप एक सिक्का को टॉस करते हो तो सिक्का में या तो हेड या फिर टेल आता है। हर एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो उसी तरह एनसीसी के भी कुछ फ़ायदे भी हैं तो कुछ नुकसान भी है। चलिए उनको बताता हूँ आपको एनसीसी के क्या नुकसान भी हो सकते हैं। ओके, सो एक मैं भी एक एनसीसी कैडेट हूँ, तो मैं अपने साथ जो जो हुआ वो सारे चीज़ आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ऐसे कोई नॉर्मली कोई नहीं बोल सकता कि एनसीसी के कोई नुकसान भी है बोल के। मैं एक पर्सनली मैंने भी ये एनसीसी से तीन साल से गो थ्रू हुआ हूँ, तो मुझे पता है क्या क्या आपको चैलेंजेस फेस करना पड़ेगा। तो सबसे पहला जो नुकसान है वो है स्टडी लॉस का। ओके, अगर मैं अपना स्टोरी बताऊं, मैंने एनसीसी क्लास 11 में ज्वाइन किया। उस समय क्या हुआ कि मैं टेंथ क्लास में बहुत ही अच्छा था पढ़ने में, बट जब से एनसीसी आप ज्वाइन करोगे ना, क्या होता है सप्ताह में सात दिन में से चार दिन या पाँच दिन या कभी-कभार तीन दिन भी क्लास होते हैं आपके एनसीसी के। आपको कुछ प्रोग्राम के लिए बुलाया जाएगा, कुछ, कुछ भी काम के लिए आपको बुलाया जा सकता। और एनसीसी में जाने का तो टाइम है, बट आने के लिए आपको भी पता नहीं होगा कब आपका छुट्टी होगा। ओके, सो इस वजह से क्या होता है कि आपका पढ़ाई में लॉस हो जाता है। आपको आप नंबर तो अच्छा स्कोर कर लोगे, आप ट्वेल्थ के एग्जाम हो, ग्रेजुएशन में कहीं भी आप नंबर तो स्कोर कर लोगे, बट जो नॉलेज होता है ना सब्जेक्ट का वो नहीं रहता आप में, क्योंकि आप मैक्सिमम टाइम है जो आप एनसीसी को दोगे। अब एनसीसी के चीज़ों को आप सीखोगे तो ऑब्वियसली आप जो स्टडी है आपका फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ ऑब्वियसली उसमें आप धीरे धीरे कम होते जाओगे। सो, आप जब एनसीसी ज्वाइन कर रहे हो तो आपको ये मान के चलना आपका स्टडी में थोड़ा सा लॉस होगा। ओके, नेक्स्ट है फिजिकल डिमांड्स। ओके, अगर आप एनसीसी ज्वाइन करते हो, एनसीसी का अपना ही फिजिकल है। जैसे आप एनसीसी ज्वाइन करने के लिए जाओगे तो उस दिन आपको 800 मीटर या 1600 मीटर रनिंग करना होता है, पुलअप करना होता है, पुशअप करना होता है, जो बहुत सारे कैडेट्स के लिए टफ भी होता है, बट इजी है। अगर आप रेगुलर रनिंग करते हो तो आप इजीली क्लियर कर लोगे। ओके, ये सारे फिजिकल डिमांड्स हैं जो आपको पूरा करना होगा। नेक्स्ट है डिसिप्लिन एंड रूल। जो एनसीसी का डिसिप्लिन है वो थोड़ा स्ट्रिक्ट है। आपको जैसे एनसीसी में है आपका हेयर छोटा होना सक होना चाहिए। आप मेरा देख सकते हो इस तरह का आपका हेयर होना चाहिए आप एनसीसी में जब ज्वाइन करोगे। बहुत सारे ऐसे कैडेट रहते हैं जो नए में होते हैं, बाल बहुत बड़ा बड़ा रहता है, तो उनको क्या होता है कटवाना पड़ता है।
कोई आप बीएड भी नहीं रख सकते, बीएड आप मस्टेज रख सकते हो। ओके, यह चीज़ आपको ध्यान रखना है। अगर आप ये सब कर सकते हो तो definitely you can join NCC. Next है यूनिफॉर्म एंड इक्विपमेंट। एनसीसी का आपने तो यूनिफॉर्म देखा होगा, बहुत सारे लोग तो यूनिफॉर्म के लिए ही एनसीसी कर रहे हैं। इससे क्या होता है ना, आपका एक्स्ट्रा खर्चा बढ़ता है। बहुत सारे होते हैं मिडिल क्लास वाले जो एक्स्ट्रा खर्चे मतलब बेयर नहीं कर पाते हैं। आ, एक यूनिफॉर्म तो आपको फ्री में मिलता है एनसीसी में जो गवर्नमेंट की तरफ से, और बहुत सारे कुछ आपको ख़रीदने भी पड़ते हैं, ट्रैक सूट वगैरह। ओके, नेक्स्ट है एक्स्ट्रा प्रेशर। आप अगर एनसीसी ज्वाइन करते हो तो आपको ना पूरा मैनेज करना पड़ेगा आपको सबको, आपके जो स्टडी हो गया, साथ ही साथ मैंने जैसे पहले बताया स्टडी लॉस, उसको भी आपको मैनेज करना होगा, एनसीसी को भी टाइम देना होगा एंड बाकी आपके घर को भी टाइम देना होगा, सबको मैनेज करके आपको चलना पड़ेगा। ओके, एंड आपको एक्स्ट्रा प्रेशर आता है एग्ज़ाम के टाइम। सपोज़ आप एनसीसी के किसी कैंप में गए हो, जैसे आरडीसी कैंप, मैंने पहले बताया बेनिफिट्स में, आरडीसी कैंप पाँच से छः महीना का कैंप होता है। अगर आप आरडीसी कैंप गए हो और आपको कोई इस कॉलेज में एग्ज़ाम आ गया, तब आपका एग्ज़ाम तो छूट जाएगा, बस फिर क्या आप फेल हो जाओगे, आ, कोई ऐसा चांस नहीं कि आप दोबारा दे सकते हो। सो इस तरह का जो प्रेशर आता है आपको एग्ज़ाम के टाइम, वो आपको झेलना पड़ेगा। नेक्स्ट है रिस्क ऑफ इंजरी, ये बहुत ही कम होता बट यह हाँ ये होता है। आप ऐसे फिजिकल वाले हैं, फिजिकल चैलेंजेस होते हैं, क्लासेस में तो कम चैलेंज है बट आप कैंप्स में जाओगे तो उस समय आपको ज़्यादा चैलेंज मिलता है, उसको प्रोबेबली कोई इंजरी भी हो सकता है जो आपके फ्यूचर को इफेक्ट करेगा। ये सारे कुछ प्रॉब्लम है एनसीसी में, प्रॉब्लम नहीं कुछ डिसएडवांटेज है जो आपको ध्यान में रखना है। एंड मेरे को तो जितना लगा, जितने प्रॉब्लम उससे ज़्यादा तो फ़ायदे ही हैं, तो आपको एनसीसी के फ़ायदे को देख के ज्वाइन भी करना चाहिए। ज़्यादा कुछ ये सब उतना सीरियस प्रॉब्लम नहीं है, हर एक कैडेट्स कर सकते हैं हम। अगर, अगर मैं कर सकता हूँ तो वाई कैन नॉट यू. अगर आपको कोई भी स्पेसिफिक क्वेश्चन है सो आप फील फ्री टू कमेंट, आप कमेंट ज़रूर कीजिए, या फिर आप Instagram यूज़ करते हैं तो ARMY BOYS GYAN SAGAR search कीजिए, वहाँ आप फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching, Jai Hind to everyone.